मेरे प्यारे साथियों आप सभी का हमारे फिटर फारिटर चैनल बहुत-बहुत स्वागत है आज 25 फरवरी 2023 के दिन आज कई सारी विकेंसिया निकली हुई है इसमें ITI की भी विकेंसिय है और अधर भी विकेंसिय है तो मैं खास तोर से विडियो उनी विकेंसिय को लेकर बना रहा हूँ और इसको बता रहा हूँ कि विकेंसिय कहा है और कैसी है आज 25 फरवरी को निकली हुई है तो हम सबस्वेले आपको बता देते हैं कि ये जगह हमारी निकली हुई है dssb , यनि देखिए ये लिखा हुआ है मैं इसको अंडरलान कर दिया हूं डेली सबोडिनेट सरविस सेलेक्शन बोड यनि इसको हम कहते हैं DSS v इसको बarat नहीं डेली सबोडिनेट सरवेस सेलेक्सन बोड तो उसमें यह गवर्वंट जॉब है और इसकी ऑनलाइन जो website यह है httpdssb.deley.government.in है इस पे जाके आप देख सकते हैं और इसमें जो विकेंसी निकली हुई है मैं आगे इसको बताता हूँ इसमें कैसे क्या है कौन-कौन सी विकेंसी है खास तोर से मैंने ये वीडियो IT वालों के लिए बनाया है लेकिन और सभी का भी बता दूँगा कि इसमें विकेंसी किसकी सीच की देखे इसमें हम ओन-लाइन कब से इसको एपलाई कर सकते हैं वो ये लिखा हुआ है मैं आपको दिखा देता हूँ देखे ओपनिंडेट सब्मीशन ओन-लाइन एपलिकेशन 9 मार्च 2023 से हम इसको एपलाई कर सकते हैं और इसकी क्लोजिंग डेट है जो है साथ अपरेल तक है यानि इसके लिए परयाब टाइम हमारे पास है इसको भरने के लिए हम इसमें अंगे बढ़ते हैं और देख लेते इसमें टेक्निकल असेश्टेंड है इसका तरी नंबर में मेंटीनेस मेकेनिक है चौर ती नंबर पर तो यह सारे हमें देखना पड़ेंगे जो जिस बिकेंसिकाए उसको उसी तरीके से इसको चेक करना पड़ेगा हम आंगी चलते हैं सबसे लाष्ट में पहुँच जाते हैं क्यो उसमें experience मांगा गया है पर एक vacancy जो ऐसी है उसमें ITI का कोई experience नहीं है इसमें 31 नमबर की vacancy जो ऐसी है work, shop, attendant इसमें कोई भी experience नहीं मांगा गया है बस आपको ITI करी होई होना चाहिए और इसमें total 45 जगह हैं जगह काफी अच्छी हैं तो उनको मैं दिखा देता हूँ हमें 31 न attendant हम इसको 31 नमबर के column पर जाएंगे लेकिन इसमें हम और column भी आपको बताते चले जाएंगे देखिए इसमें यह closing date दिखाई गई है कब इसकी closing date हो जाएगी यह 7 अप्रेल 23 को closing date हो जाएगी और इसको भरना कहां से candidate को online कहां से apply करना यह website दी गई है htps-dssvonline.nic.in इससे आपको भरना है जो मैंने आपको दिखा दिया इसकी मैंने वो date भी बता दी अब इसके बाद जो पोस्ट अपने पास थी वो पोस्ट देखिए यह है पहली पोस्ट का मैं आपको दिखा देता हूं देखिए यह एक नंबर वाली जो पोस्ट है इसमें देखिए क्या educational qualification इस पोस्ट का नाम क्या था इस पोस्ट का नाम मैं आपको बता देता हूं देखिए यह लिखा हुआ इंस्टेक्टर मिल राइट इसमें देखिए अब इसमें क्या-क्या मांगा गया है three years diploma mechanical engineering मांगी गई है रिकना उनिवर्सिटी बोर्ड से मांगी गई या पर two years experience teaching working in relevant industrial unit यहनी आपका दो साल का या तो teaching experience हो या आप किसी industry का experience हो organization after acquiring the requisite qualification यहनी आपका दो साल का experience या तो teaching का होना चाहिए बक्स आपर या इसमें दिखिए degree diploma holder will have to undergo only second semester of CITS training इसमें degree diploma का जिसको जोन साब भर्म भरना है वो सब इसमें check करते जाएंगे यह दूसरी पोस्ट का है यह दूसरी पोस्ट पढ़ लीजिए आपने जो course किया होगा उसी से आप भरेंगे इसमें तीसरी पोस्ट देखिए यह तीसरी पोस्ट है यह तीसरी पोस्ट है इसकी qualification देख लीजिए आपके अंदर यदि यह qualification है तो आप तीसरी पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते यह से चौती पोस्ट है बहुत सारी पोस्ट है मैं लास्ट में पहुंच जाता हूं सबसे लास्ट जिसमें ITI मांगी हुई है तो खास तोर से मैंने ITI वाले बच्चों के लिए यह वनाया है तो यह हमारी सबसे लास्ट नंबर की पोस्ट थी थर्टीवण नंबर के तो ऐसा आप लोग इसको पढ़ सकते इसकी link मैं डिस्किप्शन में दे दूँगा तो आप पढ़ लेना देखिए यह सबसे लास्ट नंबर की पोस्ट थी मैं आपको दिखा रहा है दिखेए है 31 नमबर की पोश्ट है वर्क वर्क सॉप अटेंडेंट है ये डिपार्टमेंट आप ट्रेनेंग ये टेक्निकल एजूकेशन ठीक है इसके बाद टोटल टोटल जो है 45 हैं ये सब की जगह अलग अलग लिकी हुई है इसमें टेंथ पास with science and math from recognize school and board आपको टेंथ पास होना चाहिए मैं तो साइंस से नेशनल इस्टेड या तो आप नेशनल वाली आईटियाई करे हैं या इस्टेड वाली आईटियाई आप करे हुए हैं तो ये आप फॉर्म भर सकते हैं या फिर आपने इसमें अपनेटिस भी की है तो भी आप इसको भर सकते हो तो इसमें हम आगे बढ़ते हैं और इसमें बताते थे इसकी फीस बगएरा क्या है इसके basics क्या है तो उसको हम देखते हैं देखिए इसमें basic ये दिया गया है पे स्केल आप देख लेगे यह पे स्केल दिये गए है 19,900 से लेकर 63,200 तक है यह प्री रिवाइजड है ग्रेट पे 1900 है तो यह सब और यह ग्रूप C की बिकैंसी है नॉन गजिस्टेर्ड है नॉन मिनिस्ट्रियल है गजिस्टेर्ड नहीं है यह 18 से 27 साल है और इसमें जो है 18 से 27 से अब इसमें नीचे देखेंगे कितना रिलेक्सेशन इसमें क्योंकि वो भी CST सबका रिलेक्सेशन अलग अलग रहता है अब मैं आपको बता देता हूँ eligible criteria के बारे में कब तक आप भर सकते हैं मैंने बता दिया यह website है इस website पर जाको आपको apply करना है इसके बाद आप कब से कब तक apply करेंगे आप 9 मार्स से करेंगे और 7 अपरेवल तक करेंगे इसके बाद इसमें फीच कितनी है नीचे ये लिखा हुआ है आपको 100 रुपे इसमें फीस लगेगी इसके बाद हम आगे और आपको बता देते हैं इसमें ये इसका एक्जामिनेशन होगा एक्जामिनेशन जो होगा उसमें 200 कुश्चन आएंगे इसमें 200 कुश्चन आएंगे और 200 मार्के होंगे और 1 फोर्थ क की इसमें negative marking होगी one fourth की negative marking होगी और इसमें जो ये लिखा हुआ क्या क्या है इसमें आएगा कैसे आएगा इस side में लिखा हुआ है पूरा तो आप पढ़ लेना इसमें कैसे कैसे paper आएगा इसके बाद इसमें selection mode क्या होगा one tire ignomination ये selection mode है इसमें एक ही इसका exam होगा one tire इसमें two tire नहीं होगा तो ये मैंने आप लोगों को थोड़ा सा बताया है अब age का मैं बता देता हूँ OVC के बगर के लिए इसमें लिखा था इसमें table बनी हुई थी देखो ये बनी हुई है table जिसमें जो age है CST के लिए 5 साल का है OVC के लिए 3 साल का है physical indicator के 10 साल के लिए है CST का physical indicator 15 साल के लिए है तो जिसमें लिखी हुई थी उपर उसमें आप इतना जोड़ सकते हैं extra तो ये अच्छा मौका है इसमें अच्छा जो ज़्यादा आयू वाले उनके लिए सही मौका जी दिया गया है तो आप लोग form भर सकते हैं तो आप लोग जल से इस form को apply करें और ध्यान रखें इस date का और कोई दिक्कत हो तो आप comment कर सकते हैं और इस description को मैं इस link को add कर दूँगा तो वहाँ से आप लोग इसको पड़ा लेना और अच्छे से